Dear student, we have to discuss about the implications of early understanding of inequality, science and technology for the development of sustainable societies. यहाँ पे हम एक स्टडी के बारे में बात कर रहे हैं और वो स्टडी जो है वो अमेरिका के अंदर की गई, फिर वो रेप्लिकेट की गई यूके के अंदर। हमने पहले उसके प्रोसेस की बात की है कि किस तरीके से जो है ना एक इन्वायरमेंटल फ्रेंडली इन्वायरमेंट डेवलप किया गया, किस तरीके से जो इंटरव्यू लेने वाला था उसने फ्रेंडली बच्चों से बातचीत की, कौन सा टूल उसने यूज़ किया, उस टूल के अंदर क्या क्या चीज़ें मौजूद थीं, हम इसके बारे में बात कर रहे हैं। अब हम थोड़े से इसके जो रिजल्ट्स हैं उनके ऊपर बात कर लेते हैं। एक जो इम्पोर्टेंट रिजल्ट सामने आया, ये हमने प्रोसीजर की बात कर ली और स्टडी की बात कर दी, तो उसके जो रिजल्ट्स आए तो एक रिजल्ट जो सामने आया वो रेसल बायसनेस हमें पाई गई। कहाँ पे पाई गई? जो हमारे पास अमेरिकन बच्चे थे, अगरचे उनके अंदर ये बायसनेस पाई जाती थी टुवर्ड्स ईस्ट एशियन चिल्ड्रन, यानी मैं अगर दूसरे लफ्ज़ों में कहूँ तो वो जो एक ब्लैक ब्राउन वाइट का एक कंसेप्ट है कि जी मैं सुपीरियर हूँ कि मेरा कलर वाइट है, ये इन्फीरियर है क्योंकि ये ब्लैक है, ये इन्फीरियर है क्योंकि ये ब्राउन है। अब एशियन चिल्ड्रन जो है वो आमतौर पे ब्लैक नहीं होते, वो ब्राउन होते हैं। अब जब इसके अंदर बायसनेस को चेक किया गया तो पता ये चला कि यहाँ पे किसी हद तक बायसनेस एग्जिस्ट कर रही है। दूसरे, जब हम ब्रिटिश की बात करते हैं तो वहाँ पे जो वाइट चिल्ड्रन थे वहाँ पर मोर बायसनेस पाई गई। यानी अगर हम सिग्निफिकेंटली बात करते हैं तो आपको पता है स्टैट की ज़बान में जब हम सिग्निफिकेंट बात करते हैं तो इसका मतलब है कि हम उसकी बेस पे कुछ प्रिडिक्ट करने की सलाहियत रखते हैं रिगार्डिंग द ब्लैक चिल्ड्रन। यानी वहाँ पे अफ्रीकन और एशियन के दरमियान पाया गया, फ़र्क पाया गया। जब हम यूके के अंदर वो स्टडी करते हैं तो यूके के अंदर वो जो है ना वाइट और ब्लैक के दरमियान पाया गया, और वो तसव्वुर करते हैं कि बच्चे वाइट तसव्वुर करते हैं कि वो सुपीरियर हैं, उनके जहन में एक आइडिया है, उनके जहन में जो है ना एक कॉन्सेप्ट चल रहा है।
दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर था कि जो बच्चे जितने ज़्यादा कनेक्टेड थे उनके ख्यालात को भी चेक किया गया। अब देखें, दो इंपॉर्टेंट फैक्टर इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं। एक फैक्टर तो ये है कनेक्टिविटी का, कि अगर बच्चों का इंटरेक्शन हो रहा है तो उस सूरत में उनका ओपिनियन क्या है, और अगर बच्चों का इंटरेक्शन नहीं हो रहा तो उस सूरत में ओपिनियन क्या है। अब ये दो अलहदा चीज़ें आ गई हैं। यानी अगर जहाँ पर हमें ये लग रहा है कि यहाँ पर बायसनेस पाई गई है तो वहाँ पे नेक्स्ट जो हमारे पास आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है कि क्या वो इंटरेक्शन उन बच्चों के दरमियान पाया जा रहा है या नहीं पाया जा रहा। अगर वहाँ पे लग रहा है कि यहाँ पे वाइट और ब्लैक के दरमियान या ब्लैक और एशियन के दरमियान, जिसको हम ब्राउन बोलते हैं, उनके दरमियान वहाँ पे इस बात को आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत पेश आ गई और ये चेक करने की ज़रूरत पेश आई कि अगर उनका इंटरेक्शन मौजूद है और उसकी मौजूदगी में उनके दरमियान ये आइडेंटिफाई हो रहा है, डिस्क्रिमिनेशन आइडेंटिफाई हो रही है, तो फिर प्रोसेस में गलती है। क्योंकि देखें, अगर तो आपको खाली अवेयरनेस दी गई है और सिर्फ ये ज़बानी बताया गया है कि जी ये आपके पास डिस्क्रिमिनेशन है और ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए, तो उसके रिज़ल्ट और है। और अगर प्रैक्टिकली आपकी क्लास के अंदर जो है वो एशियन बच्चे भी हैं, ब्लैक भी हैं, वाइट भी हैं, और अमेरिका की बात करते हैं तो अमेरिकन बच्चे भी हमारे पास मौजूद हैं, तो उस सूरत में अगर वो इंटरेक्ट भी कर रहे हैं, क्लासों के अंदर ग्रुप ग्रुप भी बना रहे हैं, ग्रुप एक्टिविटीज़ भी हो रही हैं, और ग्रुप एक्टिविटीज़ होने के बाद अगर उनमें सिग्निफिकेंटली डिफरेंस आ गया है तो इसका मतलब है कि फिर हमें प्रोसेस को आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है और देखने की ज़रूरत है कि यहाँ यहाँ कहाँ हमें प्रॉब्लम है। अब जब इनको बच्चों को देखा गया तो एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर ये था कि उनका रेस रेसल जो एटीट्यूड था, रेस की वजह से जो उनका एटीट्यूड था, वो उनकी मॉरल जजमेंट कभी भी नहीं बन सकता था। यानी अगर हम मॉरल जजमेंट को देखें, सेम एक ही वक्त में आप मॉरल जजमेंट को भी चेक करें और दूसरे लम्हे पर उसका जो रेस का एटीट्यूड है उसको भी चेक करें, तो हमें यहाँ पे उसमें कोई इंटर कनेक्शन या कनेक्शन कनेक्टिविटी नज़र नहीं आती।